अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। कल मैंने जो पार्ट टू में आपको नंबर सीरीज़ का सिखाया था, मैंने सोचा था मैं लेटर सीरीज़ शुरू करूँगा, लेकिन मुझे कुछ इम्पोर्टेंट दिखा तो मैंने सोचा पहले आपको नंबर सीरीज़ का वो इम्पोर्टेंट टॉपिक सिखा लूँ, क्योंकि मैंने बोला था नंबर सीरीज़ सीरीज़ जो है बहुत टाइप्स के होते हैं। तो हो सकता है हमें क्वेश्चन एग्ज़ाम में इस टाइप के भी आ जाएं जो मैं सिखाने वाला हूँ, तो मैंने सोचा वो छोड़ना ठीक नहीं रहेगा, तो आज हम वो क्वेश्चन करेंगे जो हमने अभी तक नहीं किए हैं। तो चलिए, वो ये कुछ नया है, डिफरेंट है पिछले वाले टॉपिक से, आई मीन पिछले वाले क्वेश्चन से ये थोड़ा सा डिफरेंट है। तो हम क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले <clears throat> जो मैंने आपके लिए होमवर्क रखा था, जो ये क्वेश्चन है, आई होप आप लोगों ने किया होगा। तो मैं पहले मैंने मैं कहता हूँ हर वीडियो में मैं कहता हूँ कि मैं आपको ये सॉल्व करके दूंगा, लेकिन मैं चाहता हूँ पहले आप ये ट्राई करें, फिर वो आंसर आप अपना इसके साथ मैच करें। तो पहले मैं ये क्वेश्चन आपके लिए सॉल्व कर देता हूँ, उसके बाद हम चलते हैं अपने अपने आज के टॉपिक की तरफ। तो ये जो क्वेश्चन है इसमें पहले हमें नाइन है, ट्वेंटी सेवन है, थर्टी वन है, वन फिफ्टी फाइव है, वन सिक्सटी वन है एंड वन वन टू सेवन है। आप देख रहे हैं यहाँ से सीधा वन वन टू सेवन, एक बहुत बड़ा गैप आ गया, बहुत बड़ी डिफरेंस। तो इसमें मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। तो हम देखते हैं यहाँ हम नाइन और ट्वेंटी सेवन में डिफरेंस देखेंगे तो नाइन मल्टीप्लाइड बाई थ्री करेंगे तो हमारे पास ट्वेंटी सेवन आएगा। उम्मीद है आपको आवाज़ आ रही है। और यहाँ पे मल्टीप्लाई तो नहीं होगा, लेकिन इसमें और इसमें डिफरेंस है फोर की, तो ट्वेंटी सेवन में हम प्लस फोर करेंगे तो थर्टी वन आएगा। यहाँ पे थर्टी वन को किससे मल्टीप्लाई करें कि वन फिफ्टी फाइव आए, क्योंकि यहाँ पे थर्टी वन मल्टीप्लाइड बाय फाइव से करेंगे तो आंसर आएगा वन फिफ्टी फाइव। आप मल्टीप्लाई करके चेक कर सकते हैं, थर्टी वन को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन फिफ्टी फाइव ही आएगा। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं इनकी डिफरेंस है सिक्स, वन फिफ्टी फाइव में प्लस सिक्स करेंगे तो वन सिक्सटी वन आएगा। और यहाँ पे चूंकि यहाँ पे थ्री है और यहाँ पे फाइव है, तो आगे वाला मुझे अंदाजे से ही पता चल गया कि मुझे मल्टीप्लाई करना है थ्री फाइव सेवन के साथ। तो चेक कर ले पहले, देखिए one sixty one multiplied by seven, seven one are seven, seven six are forty two, seven one are seven, eleven. तो देखिए ये आ गया वन सिक्सटी वन मल्टीप्लाई किया सेवन के साथ तो वन वन टू सेवन आया।
तो अब देख लीजिए, यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है, यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है, यहाँ पे, और यहाँ पे प्लस हो रहा है, यहाँ पे प्लस हो रहा है। तो यहाँ पे क्या है, प्लस फोर प्लस सिक्स, तो आगे प्लस टू और होगा, यानी प्लस फोर प्लस सिक्स, तो आगे प्लस एट आएगा। ठीक है, दो दो की गैप है ना, प्लस फोर में प्लस, प्लस फोर में टू ऐड करेंगे तो सिक्स आएगा, सिक्स में टू ऐड करेंगे तो एट आएगा। तो हम वन वन टू सेवन में प्लस टू करेंगे तो one one two, sorry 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 sorry, plus two नहीं करना है, प्लस एट करना है। तो यहाँ पे एट नहीं, एट करना है, ठीक है, यहाँ पे एट ऐड करना है। तो ये हो गया, ये तो थ्री में आएगा, ये फाइव आएगा। तो वन वन थ्री फाइव हमारा आंसर निकला, जो कि यहाँ पे आएगा। ठीक है, तो हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो गाइज आगे बढ़ने से पहले मैं ये बता दूं कि मैंने ये चैनल नहीं शुरू की है तो मेरे अभी ज़्यादा सब्सक्राइबर नहीं हैं और व्यूज़ भी ज़्यादा अभी नहीं आ रहे हैं, लेकिन शुरुआत में तो इतना ठीक है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि थोड़ा और बच्चे आएँ और पढ़ें और लोग पढ़ें, ज़्यादा से ज़्यादा लोग पढ़ें। आपने अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए अगर मेरा वीडियो पढ़ाना पसंद आए, और लाइक दबा दीजिएगा ताकि आ, मेरे व्यूज़ बढ़ें। और मैं भी लाइक्स का टारगेट रख देता हूँ हंड्रेड लाइक्स अभी ठीक है। तो चलिए आगे वेट टाइम वेस्ट करने के बगैर हम अपने आज के टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। जो नंबर सीरीज ही है लेकिन थोड़ा डिफरेंट क्वेश्चन आएंगे, जो पिछले क्वेश्चन से थोड़ा डिफरेंट है, थोड़ा क्या बहुत ज़्यादा डिफरेंट है। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। पिछले वाले क्वेश्चंस में आपको ब्रैकेट नहीं दिखते थे, ये सब बॉक्स ये सब नहीं था, लेकिन इस वाले में बॉक्स है, सर्कल आएगा, स्टार आएगा, ट्रायंगल आएगा, वो सब आएगा। ठीक है, तो हम अपना क्वेश्चन लिख लेते हैं, four ten question mark one seven eight four five nine.
तो फ्रेंड्स गाइस इसमें हमें ढूंढना है जो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क दिया है मिसिंग नंबर ढूंढना है। तो जो भी यहाँ पे मिसिंग नंबर है वो कैसे आएगा वो देखना है। आप खुद चाहें तो खुद ट्राई भी कर सकते हैं। पहले मैं आपको ये दिखा देता हूँ ये कैसे करना है, उसके बाद आप खुद नेक्स्ट क्वेश्चन से खुद ट्राई भी कर सकते हैं। तो ये देख लीजिए, इसका पैटर्न कुछ इस तरीके से है। यहाँ पे आप देख सकते हैं वन प्लस सेवन, अगर वन को सेवन के साथ ऐड किया जाए तो एट आता है, ठीक है। फोर को फाइव से ऐड करें तो नाइन आता है। अगर यहाँ पे वन प्लस सेवन एट आता है, फोर प्लस फाइव नाइन आता है, तो यहाँ पे फोर प्लस टेन फोर्टीन आएगा। तो हमारा यहाँ वाला आंसर जो है फोर्टीन है, जो कि इस जगह पे आएगा, ठीक है। अभी बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Ten two nine question mark eight seventeen nineteen and ten. Eight ten two nine question mark eight seventeen nineteen और टेन। हम देख रहे हैं, हम पहले देखेंगे कि हमारा कोई पैटर्न बनता है। एट प्लस टेन टू नहीं है, नाइन सेवनटीन प्लस नाइनटीन टेन नहीं है, तो पैटर्न कुछ डिफरेंट है। फिर चेक करते हैं, यहाँ पे हम देख रहे हैं कि यहाँ पे एट प्लस नाइन करेंगे तो सेवनटीन आ रहा है, एट को नाइन के साथ ऐड करेंगे तो सेवनटीन आ रहा है, यहाँ पे टू को एट के साथ ऐड करें तो टेन आ रहा है, तो ऑब्वियसली यहाँ पे भी फिर टेन को नाइन के साथ ऐड करेंगे तो नाइनटीन आएगा। तो यहाँ पे जो आंसर है वो नाइन आएगा, ठीक है गाइज। एट को नाइन के साथ ऐड किया सेवनटीन आया, टू को एट के साथ ऐड किया टेन आया, तो यहाँ पे भी टेन को नाइन के साथ ऐड करेंगे तो नाइनटीन आएगा। तो यहाँ पे हम अलग से एक ब्रैकेट बना देते हैं, टू फोर सेवन। यहाँ पे कंटिन्यू करता हूँ, two question mark nine zero, ये जीरो है, से सिक्स और two, two four seven two nine zero six two और बीच में क्वेश्चन मार्क। तो इसको देख लेते हैं हम कैसे करने हैं। टू को टू के साथ माइनस करेंगे तो जीरो आएगा, सेवन को नाइन के साथ माइनस करेंगे, ओ ये माइनस है और ये माइनस है, टू के टू को टू के साथ माइनस करेंगे तो जीरो आएगा, सेवन को नाइन के साथ माइनस करेंगे तो टू आए, माइनस टू आएगा, फोर को किसके साथ माइनस करेंगे माइनस सिक्स आए। तो अगर हम फोर को माइनस करेंगे, फोर को अगर हम माइनस करेंगे टेन के साथ, ये इसका साइन प्लस है, इसका बड़े का साइन माइनस है, जो बड़े का साइन होता है वही, वही भी, वही आंसर के साइन में भी होता है। जो आंसर होता है ना हमारा, जब हम माइनस करते हैं किसी बड़े छोटे नंबर को बड़े नंबर के साथ माइनस करते हैं तो जो बड़े का साइन होता है वही आता है। तो यहाँ पे बड़े नंबर का साइन जो है वो माइनस में है, तो हमारा आंसर भी माइनस में ही आएगा, माइनस सिक्स। तो यहाँ पे हमें माइनस सिक्स है, तो अगर हम यहाँ पे टेन लिख लेते हैं, two minus two zero, four minus ten minus six, seven minus nine minus two, seven four three four ten question mark one five four. ठीक है, seven four three four ten one five minus four. तो हमारा हम पैटर्न चेक कर लेते हैं। सेवन को अगर फोर के साथ माइनस करते हैं तो थ्री आता है, वन को फाइव से माइनस करेंगे तो माइनस फोर आएगा, क्योंकि मैंने बोला था जो माइनस जो साइन बड़े वाला नंबर का होगा वही साइन आंसर में भी आएगा। तो यहाँ पे माइनस इसको आया है, वन माइनस फाइव कर रहे हैं तो माइनस फोर आया है, जो कि हमें फिट बैठ रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पे भी फोर को टेन के साथ माइनस करेंगे तो माइनस सिक्स आंसर आएगा। Four minus ten equals to minus six. Thirteen fifteen twelve zero two zero four zero five.
Zero four zero five zero eight thirty sixty five. देखिए गाइस, पिछले वाले क्वेश्चन से थोड़ा डिफरेंट है। इसमें हमें पैटर्न ढूंढना है। अगर हम 13 को 15 के साथ ऐड या माइनस करेंगे तो 12 तो वैसे नहीं आ रहा। यहाँ से ऐड करते हैं 13 प्लस टू प्लस फोर थर्टी नहीं आ रहा है, तो कुछ पैटर्न डिफरेंट देखना पड़ेगा। तो अगर हम अगर हम 13 को 2 के साथ मल्टीप्लाई करें, 13 को इस 2 के साथ मल्टीप्लाई करें और यहाँ पे प्लस फोर कर दें, तो हमारा आंसर आ रहा है 30। तो ये वाला तो ठीक बैठ गया। अब ये वाला ये वाला देखते हैं। 15 को 15 को इस 4 के साथ मल्टीप्लाई कर लें और प्लस कर लें ये वाला 5, तो आंसर हमारा आ रहा है 65। ठीक है, तो ये ये भी फिट बैठ गया, ये भी ठीक तरीके से बैठ गया। अब ये वाला ढूंढना है। 12 को मल्टीप्लाई करेंगे इस 5 के साथ, ऐड करेंगे 8, तो आंसर आएगा हमारा five two are ten, five one five, six plus eight equals to sixty eight. तो गाइज हमारा आंसर निकला 68, जिसको हम हमारे इस वाले ब्रैकेट में लिख लेंगे। ठीक है, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलो मैं इस वाले बोर्ड पे लिखता हूँ। अभी आया हमारे पास सर्कल वाला एक, इसमें एक्सीज दोनों साइड से है, इसको चार हिस्सों में बांटा है। इधर है question mark, nine, twenty two and thirteen. ये क्वेश्चन बहुत इजी है, बस थोड़ा सा ध्यान देना है, इसको पैटर्न ढूंढना है। तो देखते हैं वो पैटर्न क्या आएगा हमारे पास।
नाइन में हम ऐसा क्या ऐड करें कि हमारे पास आंसर थर्टीन आ जाए। नाइन में ऐसा क्या ऐड करें कि थर्टीन आ जाए। नाइन में अगर हम प्लस फोर कर दें तो थर्टीन आ रहा है। थर्टीन में ऐसा क्या ऐड करें कि ट्वेंटी टू आ जाए। थर्टीन में अगर हम नाइन प्लस नाइन कर दें तो हमारे पास ट्वेंटी टू आ रहा है। तो मैंने बोला था कि स्क्वायरिंग और क्यूब याद रख लेना। जब हमने देखा कि यहाँ पे फोर है और नाइन आ रहा है, आगे वाला तो ढूंढना है, तो फोर किसका स्क्वायर है? टू का स्क्वायर इक्वल्स टू फोर, ठीक है। और यहाँ पे थ्री का स्क्वायर इक्वल्स टू नाइन, टू का स्क्वायर थ्री का स्क्वायर नाइन आ रहा है, टू का स्क्वायर फोर आ रहा है, तो टू का स्क्वायर थ्री का स्क्वायर यहाँ पे फोर का स्क्वायर आएगा, टू थ्री फोर का स्क्वायर इक्वल्स टू सिक्सटीन। तो जब ट्वेंटी टू में हम सिक्सटीन ऐड करेंगे तो हमें आंसर आएगा एट और थ्री। तो यहाँ पे जो हमें आंसर आ रहा है वो आएगा थर्टी एट। तो हमें यहाँ पे आंसर आ गया है थर्टी एट। तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, लाइनें डाल देते हैं और twenty five forty nine, twenty five forty nine, eighty one आप साथ साथ कर सकते हैं, साथ साथ ये ट्राई कीजिए, शायद आपका आंसर मेरे से पहले निकल जाए। तो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क 25, 49, 81। जब हम इस पैटर्न को देखते हैं 25 किसका स्क्वायर है? 5 का स्क्वायर, और 49 7 का स्क्वायर, 81 9 का स्क्वायर। तो यहाँ पे 5 का स्क्वायर, यहाँ पे 7 का स्क्वायर और यहाँ पे 9 का स्क्वायर। 5 7 9, आगे आएगा 11 क्योंकि ऑड नंबर है। 5 7 9 11, 11 का स्क्वायर किसके बराबर होता है? 11 का स्क्वायर बराबर होता है 121। ठीक है गाइस, तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलो उस साइड से कर लेता हूँ, ये थोड़ा डिफरेंट है, थोड़ा क्या बहुत ज़्यादा डिफरेंट है। Star, twinkle twinkle little star, देखिए यहाँ पे क्वेश्चन मार्क है, यहाँ पे सेवन है, इसको हटा देता हूँ मैं ताकि कंफ्यूजन ना रहे। Forty three six thirty one, forty three six thirty one, five twenty one, four thirteen three twenty five and eight. देख लीजिए मैंने कुछ नंबरिंग दी है यहाँ पे, कुछ नंबर्स लिखे हैं मैंने। हमें ये क्वेश्चन मार्क जो है इसके पास क्या आंसर आएगा वो ढूंढना है। हम थोड़ा सा पैटर्न देख लेते हैं इसका, इसको कैसे करना है मैं दिखा देता हूँ। अगर हम यहाँ पे देखें एट को अगर थ्री के साथ मल्टीप्लाई किया जाए, एट को थ्री के साथ मल्टीप्लाई करें और प्लस वन करें तो आंसर हमारे पास आता है ट्वेंटी फाइव। एट को थ्री के साथ, एट को थ्री के साथ मल्टीप्लाई किया, प्लस वन किया तो ट्वेंटी फाइव आ गया। तो ये पैटर्न देख लेते हैं आगे भी सेम रहेगा या नहीं। यहाँ पे थ्री को इस फोर के साथ, थ्री को इस फोर के साथ मल्टीप्लाई करें और प्लस वन करें, जैसे यहाँ पे प्लस वन किया था तो प्लस वन करें तो यहाँ पे थर्टीन आ रहा है, तो यहाँ पे भी ठीक बैठ गया। फोर को फाइव के साथ मल्टीप्लाई करें और प्लस वन करें, four multiplied by five plus one equals to twenty one. यहाँ पे सिक्स को फाइव के साथ मल्टीप्लाई करें, सिक्स को फाइव के साथ मल्टीप्लाई करें और प्लस वन करें तो आंसर आ रहा है थर्टी वन। तो यहाँ पे भी हमें सिक्स को फाइव के साथ मल्टीप्लाई किया और प्लस वन जैसे सब कुछ सब जगह किया प्लस वन, तो यहाँ पे भी प्लस वन किया तो हमारे पास थर्टी वन आंसर आ गया। तो अब ये वाला चेक कर लेते हैं, सेवन को सेवन के साथ अगर मल्टीप्लाई करें इस सिक्स को और प्लस वन करें तो आंसर हमारे पास आ रहा है forty three. Seven six और फोर्टी टू प्लस वन किया तो फोर्टी थ्री। अब यहाँ पे भी वही पैटर्न आएगा, सेवन को एट के साथ मल्टीप्लाई करें और प्लस वन करें तो आंसर हमारे पास आएगा eight seven are fifty six, plus one करेंगे तो फिफ्टी सेवन आ जाएगा हमारे पास आंसर। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं फिफ्टी सेवन, तो हमारे पास फिफ्टी सेवन आंसर आ गया हमारा। आप इसको उतारना चाहें तो उतार सकते हैं, स्क्रीनशॉट उठाना चाहें तो स्क्रीनशॉट उठा लें, जो कि है ऐसे सर्कल यहाँ पे 64, यहाँ पे अभी चार हिस्सों में बांटते थे तो अब तीन ही हिस्से में बांट दिया, तो यहाँ पे टू फाइव एंड वन, यहाँ पे ऐसे इस टाइप के क्वेश्चन थोड़े डिफिकल्ट होते हैं, डिफिकल्ट को हम आसान बना देंगे, लेकिन, उम, थोड़ा चांसेस कम होते हैं ऐसे टाइप के क्वेश्चन आने के, लेकिन आ भी सकते हैं, किसको पता। हमें अपनी पूरी तैयारी रखनी है। फोर थ्री एंड सेवन। अभी हम इसका पैटर्न जान लेते हैं। अगर हम फाइव को टू के साथ ऐड करें और वन के साथ ऐड करें तो हमारे पास आंसर आता है eight. Five plus two equal to seven plus one equal to eight. Eight का स्क्वायर हमें पता होता है कि सिक्सटी फोर के बराबर है। एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर के बराबर है, तो हमारा यहाँ पे एट को सिक्सटी फोर स्क्वायर आंसर आ गया। अब इसी को, इसको भी इसी तरीके से हम सॉल्व करेंगे। Seven plus three equal to ten plus four equal to fourteen, तो इधर फोर्टीन आ गया और फोर्टीन का स्क्वायर कितना होता है? फोर्टीन का स्क्वायर होता है one sixty nine, sorry one ninety six, one ninety six. देख लेते हैं, फोर्टीन यहाँ पे हमारा आ जाएगा फोर फोर और sixteen, four one four five four one six nine one, one ninety six. तो हमें आंसर वन नाइन्टी सिक्स आ गया। तो आज के लिए इतना है, लेकिन आपके लिए होमवर्क मैं ज़रूर दूंगा, उसको आप सॉल्व कर लीजिएगा। नहीं आया तो मैं तो हूँ, मैं तो नेक्स्ट वीडियो में दिखा दूंगा, लेकिन आप खुद ट्राई करें, उससे आपको प्रैक्टिस हो जाएगी। होमवर्क है आपका three fifteen four sixteen five seventeen six कॉमा लगा देता हूँ ताकि आपको पता चल पाए कि अलग अलग नंबर कौन है। यहाँ पे कॉमा लगा के क्वेश्चन मार्क है और यहाँ पे कॉमा लगा के सेवन है। तो ये है आपका होमवर्क जो आपको घर में करना है। आया तो ठीक, नहीं आया तो मैं हूँ, मैं सॉल्व कर दूंगा। लेकिन आपको एक काम करना है, आपको सब्सक्राइब बटन दबाना है और शेयर करना है और लाइक दबाना है, तभी मेरे मोटिवेशन बनी रहेगी और मैं आगे वीडियो बनाता रहूँगा। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू.